पंजाब में कॉंग्रस ने आप सरकार के खिलाफ हल्ला बोल कर दिया है कॉंग्रसी चंडीगर में विजिलन्स ओफिस के बाहर पहुंच गये हैं कॉंग्रस नेताओं का कहना है कि आज सब पूर्भ मंत्री और विधायक हाजी ने जिसकी भी विजिलन्स को जरूरते उसे गिर सेंडर घोटाले का आरोप लगाया जा रहा है कॉंग्रस का कहना है कि आप सरकार राजनीतिक बदलाखोरी कर रही है वहीं प्रधान राजर्वरीन ने कहा कि वह सबी पूर्भ मंत्रियों विधायकों नेताओं को लेकर विजिलन्स ओफिस पहुंच के हैं सरकार को जिसे गि नेता भागा नहीं है